आप सभी को नमस्कार दोस्तों। हम जैसा कि इलेक्ट्रिकल मशीन्स के टॉपिक SYNCHRONOUS MOTORS पढ़ रहे हैं, उसके अंदर आज हम अपना एट्थ टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो कि है SYNCHRONOUS CONDENSERS। ठीक है, SYNCHRONOUS CONDENSERS की डेफिनेशन देखेंगे, उसकी वर्किंग देखेंगे, उसका यूज़ देखेंगे कि वह किस प्रकार से हमारे पावर सिस्टम में काम आता है। ठीक है, SYNCHRONOUS CONDENSER होता क्या है पहले हम ये देखते हैं। यह एक प्रकार की SYNCHRONOUS MOTOR ही है that rotates at no load speed, also known as synchronous capacitor and synchronous compensator. इसको SYNCHRONOUS CAPACITOR और SYNCHRONOUS COMPENSATOR क्यों कहते हैं ये हम बाद में देखेंगे। पहले हम ये देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या है। वो यह है कि ये एक SYNCHRONOUS MOTOR ही है जो हमारी नो लोड स्पीड पर काम करती है। ठीक है, हमारी नो लोड स्पीड क्या हो गई? नो लोड मतलब कि क्या हो गया, मोटर के केस में हमारा लोड क्या होता है, मैकेनिकल मूवमेंट हमारा लोड होता है। ठीक है, अगर हम उस लोड को हटा दें और मशीन अगर यूँ ही चल रही है, ठीक है, तो हमारे वो SYNCHRONOUS CONDENSER की तरह काम आती है। SYNCHRONOUS CONDENSER के वेरियस यूजेस हैं हमारे पावर सिस्टम के अंदर। क्या क्या है, जैसे कि वो तीन चीज़ों में काम आ सकता है। ठीक है, एक तो पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट हमारी ट्रांसमिशन लाइंस के लिए, हमारे ट्रांसफार्मर्स के लिए, हमारे ऑल्टरनेटर्स के लिए। ठीक है, जहाँ पर भी पावर फैक्टर कम की दिक्कत आती है वहाँ हम SYNCHRONOUS CONDENSERS को यूज़ करते हैं और हमारा पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट करते हैं और यूज़ करते हैं। अच्छा, लो पावर फैक्टर से क्या-क्या दिक्कत हो सकती है ये हम देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट हम रीड करते हैं, used for the improvement of power factor. ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं। सेकंड चीज़ ये है, अगर पावर फैक्टर हमारा लो होता है तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। पावर फैक्टर हमारा क्या होता है, हम ये जानते हैं P is equals to V I cos phi। तो पावर फैक्टर और आई दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गए। ठीक है, दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यदि पावर फैक्टर हमारा लो होता है तो करंट हमारा राइज होता है। ठीक है, इसको कंपनसेट करने के लिए करंट हमारा बढ़ता है। जब करंट बढ़ेगा तब हमारे आई स्क्वायर आर लॉसेस उस मशीन के अंदर बढ़ते हैं। आई स्क्वायर आर लॉसेस के बढ़ने से हमारी एफिशिएंसी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है और हमारा वोल्टेज रेगुलेशन इंक्रीज़ होता है। एफिशिएंसी डिक्रीज़ होनी यह सही बात नहीं है, यह हमारी डिज़ायर्ड आउटपुट नहीं है। ठीक है, दूसरी चीज़ वोल्टेज रेगुलेशन तो ये भी इंक्रीज़ हो जा, हो जाता है, ये भी हमारा डिज़ायर्ड आउटपुट नहीं है। डिज़ायर्ड वोल्टेज रेगुलेशन क्या होना चाहिए, हमेशा कम होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, ज़ीरो के आसपास होना चाहिए, ताकि हमारे लॉसेस कम हो और टर्मिनल वोल्टेज और हमारा नो लोड वोल्टेज के अंदर डिफरेंस कम से कम हो, ठीक है। पर यहाँ पर हमारा वोल्टेज रेगुलेशन ज़्यादा है, मतलब कि डिफरेंस ज़्यादा है, मतलब कि लॉसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये हमारा लो पावर फैक्टर की कंडीशन बिल्कुल भी यूज़फुल नहीं रहती। तो इसको कंपेंसेट करने के लिए हम क्या करते हैं, SYNCHRONOUS CONDENSER लगाते हैं। SYNCHRONOUS CONDENSER क्या है, SYNCHRONOUS MOTOR ही है जो कि नो लोड पर काम कर रही है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन का एग्जाम्पल लिया है। ट्रांसमिशन लाइन या थ्री फेज सप्लाई से कनेक्टेड है। अगर इसका पावर फैक्टर सपोज करते हैं कि लो हो जाता है तो हम क्या करेंगे, इसके पैरेलल में एक SYNCHRONOUS CONDENSER लगा लेंगे, मतलब कि एक SYNCHRONOUS MOTOR लगा लेंगे, जो कि मैंने लिखा है नो लोड स्पीड पर ये रन कर रही है, ठीक है। उससे क्या होगा, इसका पावर फैक्टर बढ़ेगा, ठीक है। अच्छा, इसका, अ, इसके लिए इसकी स्पेसिफिकेशंस या इसकी रेटिंग कुछ तो अलग होनी चाहिए हमारे SYNCHRONOUS MOTOR से। तो इसकी रेटिंग देखते हैं क्या होगा। फील्ड करंट रेटिंग जो इसकी है वो मैक्सिमम होनी चाहिए। SYNCHRONOUS MOTOR की फील्ड करंट रेटिंग मैक्सिमम होनी चाहिए। उससे क्या होगा, हमारा एक्साइटेशन बढ़ेगा। हम जानते हैं फील्ड करंट बढ़ाने से एक्साइटेशन बढ़ेगा रोटर के अंदर, तो एक्साइटेशन बढ़ने से मशीन हमारी ओवर एक्साइटेशन केस में आ जाएगी, ठीक है। ओवर एक्साइटेशन केस का मतलब क्या हो गया, आई जो है हमारा वो लीड करने लगेगा वी से। ये केस हम जानते हैं कैपेसिटर का केस है, ठीक है। तो इसलिए इसको हम SYNCHRONOUS CAPACITOR भी कहते हैं। That's why it is also called as SYNCHRONOUS CAPACITOR used for the improvement of power factor, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा, चूँकि ये as it runs without mechanical load, यह बिना लोड के काम करती है, बिना लोड के ही रन करती है, ये इसका फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है, that run, uh, rotates at no load, ठीक है। तो बिना लोड के काम करती है, कंपेंसेट करती है हमारे मोटरी ऑपरेशन को, तो इसलिए इसको हम SYNCHRONOUS COMPENSATOR भी कहते हैं। As it runs without mechanical load also known as SYNCHRONOUS COMPENSATOR, ठीक है फ्रेंड्स। थैंक यू एवरीवन। ये था हमारा आज का वीडियो।